नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी रद्द। हेमंत सोरेन सरकार ने फैसला लिया है कि इस बार भी सरकारी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी रद्द रहेगी। इस दौरान कक्षा एक से बारहवीं तक की विशेष कक्षाएं आयोजित की जाएंगी ताकि छात्रों की पढ़ाई पूरी हो सके, उनका अधूरा पाठ्यक्रम पूरा हो सके। इस अभियान को सरकार ने निदानात्मक शिक्षा का नाम दिया है। सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस दिशा में अपनी तमाम तैयारियां पूरी कर ली है। Jharkhand के सभी 24 जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों की इसकी सूचना भी भेज दी गई है। विभाग ने कहा है कि अप्रैल से जून महीने के बीच कक्षा एक से बारहवीं तक स्टूडेंट के लिए विशेष कक्षाएं आयोजित की जाएगी। यह कदम कोरोना संक्रमण के कारण स्कूल बंद होने की वजह से उठाया गया है। मालूम हो कि कोरोना के कारण Jharkhand में सभी सरकारी स्कूल लंबे समय तक बंद थे। इस कारण छात्रों की पढ़ाई पूरी तरह से प्रभावित हुई है। Jharkhand में निदानात्मक शिक्षा का नाम से चलेगा अभियान। निदानात्मक शिक्षा नामक इस अभियान के तहत शिक्षक स्कूल आएंगे और कक्षा एक से बारहवीं तक के छात्रों को पढ़ाएंगे। इसके लिए विभाग की ओर से 40 करोड़ रुपए खर्च करने का प्राविधान किया गया है। इतना ही नहीं, विभाग ने शैक्षणिक सत्र को तीन महीने के लिए बढ़ा भी दिया है, यानी अब शैक्षणिक सत्र 31 मार्च की जगह 30 जून को खत्म होगा। इन तीन महीनों में छात्रों को कोर्स पूरा कराने की जवाबदेही शिक्षकों की होगी। अभिभावकों से भी अपील की गई है कि वह अपने बच्चों को इस दरमियान स्कूल अवश्य भेजें। विभाग ने यह भी निर्देश दिया है कि विशेष कक्षाओं के लिए अलग से पाठ्य सामग्री तैयार की जाए। मालूम हो कि कोरोना के कारण Jharkhand में बीते दो वर्षों से सरकारी स्कूल बंद थे। Jharkhand पुलिस के पचपन हजार जवानों का विरोध शुरू। Jharkhand पुलिस के पचपन हजार सिपाही और हवलदारों का अपनी उन्नीस सूत्री मांगों के समर्थन में बुधवार से विरोध शुरू हो गया है। इसी के तहत ये जवान काला बीड़ा लगाकर ड्यूटी कर रहे हैं। आंदोलन के पहले चरण में 9 से 11 मार्च 2022 तक सभी जवान काला बीड़ा लगाकर काम करेंगे। इसके बाद भी इनकी मांगों पर सरकार ने कोई ध्यान नहीं दिया तो आगामी 14 अप्रैल से सामूहिक अवकाश पर जाने की घोषणा की है। बता दें कि Jharkhand पुलिस के सिपाही और हवलदार अपने आंदोलन के पहले चरण में 9 से 11 मार्च तक काला बीड़ा लगाकर विरोध प्रदर्शन करेंगे। सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा 11 मार्च से। Jharkhand लोक सेवा आयोग सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 11 से 13 मार्च तक लेगा। कुल दो सौ बावन पदों के लिए राजधानी Ranchi में 11 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इस परीक्षा केंद्र में सैंतालीस सौ उनचास अभ्यर्थी शामिल होंगे। बता दें कि प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित रिजल्ट जारी होने पर अड़तालीस सौ पचासी अभ्यर्थी उत्तीर्ण घोषित किए गए थे, लेकिन मुख्य परीक्षा का फॉर्म सैंतालीस सौ उनचास अभ्यर्थियों ने ही भरा।
कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए जिला प्रशासन की ओर से सभी केंद्रों पर मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। इस संबंध में एसडीओ दीपक कुमार दुबे ने कहा कि परीक्षा केंद्र के आसपास सुबह सात बजे से आठ बजे तक निषेधाज्ञा लागू रहेगी। भाषा स्थानीयता के मुद्दे पर जानबूझकर उलझा रही सरकार, बाबूलाल मरांडी। विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि स्थानीयता पर हेमंत सरकार को अपना स्टैंड क्लियर करना चाहिए। यह सरकार इस मामले को जानबूझकर उलझाना चाहती है ताकि यहाँ के लोग इस मसले पर उलझे रहे। वहीं स्थानीयता के नाम पर लोगों को यह सरकार गुमराह कर रही है। उन्होंने कहा कि राज्य की जनता अब भाजपा को अवसर दिया, तब इससे अपना स्टैंड क्लियर किया। भाषा के नाम पर हेमंत सरकार सिर्फ प्रदेश की जनता को लड़ाने का कार्य किया है। साथ ही कहा कि सबसे अधिक वह संपर्क भाषा हिंदी को हटाकर उर्दू रखते हुए तुष्टिकरण की राजनीति कर रही हेमंत सरकार। Jharkhand के स्कूलों को खेल सामग्री के लिए मिले 18 करोड़ रुपए। राज्य के प्राथमिक से लेकर प्लस टू विद्यालयों में खेल सामग्री खरीदी जाएगी। इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने जिलों को राशि आवंटित कर दी है। राज्य के पैंतीस हजार स्कूलों के लिए सत्रह पॉइंट नौ छः करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। Jharkhand शिक्षा परियोजना निदेशक द्वारा इस संबंध में सभी जिलों को पत्र भेजा गया है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि प्राथमिक व मध्य विद्यालय को पाँच हजार और हाई स्कूल व प्लस टू स्कूल को सात हजार रुपये मूल्य का सामान क्रय करना होगा। स्कूलों को पत्र प्राप्त होने के दस दिनों के अंदर सामान्य क्रय करने को कहा गया है। सामान क्रय से संबंधित जानकारी पंद्रह दिनों के भीतर देने को भी कहा गया है। पंचायत चुनाव नियुक्ति रद्द करने के मामले में सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में पंचायत सचिव की नियुक्ति को रद्द करने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने प्रार्थी को मूल याचिका में संशोधन के लिए दाखिल आई याचिका को स्वीकार कर लिया है। अदालत ने प्रार्थी को संशोधित याचिका दाखिल करने का निर्देश दिया। इसको लेकर प्रशांत तारवेर व अन्य की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई। सुनवाई के दौरान प्रार्थी के अधिवक्ता अमृतांश वत्सल ने अदालत को बताया कि वर्ष 2016 में पंचायत सचिव की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। हाल में राज्य सरकार ने उस नियुक्ति को यह कहते हुए रद्द कर दिया कि इससे संबंधित सोनी कुमारी का मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए लंबित है। बिना ओबीसी आरक्षण के पंचायत चुनाव कराएगी Jharkhand सरकार। Jharkhand में होने वाला पंचायत चुनाव बगैर ओबीसी आरक्षण के होगा। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने बुधवार को विधानसभा में रामचंद्र चंद्रवंशी के ध्यानाकर्षण के दौरान सरकार की स्थिति को स्पष्ट किया है। चंद्रवंशी ने पंचायत चुनाव में ओबीसी का आरक्षण बढ़ाए जाने का मामला उठाया था। मंत्री आलमगीर आलम ने सदन को बताया कि पंचायतों का कार्यकाल समाप्त हुए तेरह माह हो गए। कोरोना महामारी के कारण राज्य में पंचायत चुनाव समय पर नहीं कराए जा सके। भरोसा दिलाया कि बहुत जल्द पंचायत चुनाव कराए जाएंगे। उन्होंने कहा कि यदि पंचायत चुनाव नहीं हुए तो केंद्र से मिलने वाली राशि पर रोक लग जाएगी। हम गांव की सरकार को रोक नहीं सकते।
जेएसएससी नियुक्ति में Jharkhand से मैट्रिक इंटर अनिवार्य पर सुनवाई। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से कहा गया कि उक्त याचिका सुनवाई योग्य नहीं है, क्योंकि प्रार्थी के द्वारा नई नियमावली के तहत जारी किसी भी विज्ञापन को चुनौती नहीं दी गई, जिसमें प्रार्थी संबंधित नियमावली से प्रभावित हो रहा है। इस दौरान अदालत ने मौखिक रूप से कहा कि अगर प्रार्थी चाहते हैं तो वर्तमान याचिका को वापस लेकर दूसरी याचिका दाखिल कर सकते हैं, लेकिन प्रार्थी की ओर से इस मामले में जवाब देने के लिए समय की मांग की गई, जिसको अदालत ने स्वीकार कर लिया। मामले में अगली सुनवाई 6 अप्रैल को निर्धारित की गई है। Jharkhand में कोरोना के 90 नए केस मिले हैं, जबकि 15 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 277 है। भारत में उनचालीस सौ अट्ठाईस नए केस मिले हैं, जबकि चौंसठ सौ पचपन मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतालीस हज़ार छः सौ अड़सठ है। गोड्डा वासियों को मिला होली का तोहफा। Dumka Ranchi इंटरसिटी एक्सप्रेस अब dumka के बजाय गोड्डा रेलवे स्टेशन से खुलेंगी। dumka से फिर पूर्व की तरह निर्धारित समय से यह ट्रेन देवघर स्टेशन होते हुए जसीडीह के रास्ते Ranchi के लिए रवाना हो जाएगी। Ranchi से गोड्डा आने के क्रम में यह ट्रेन पूर्व की तरह अपने निर्धारित समय में सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट dumka रेलवे स्टेशन पहुंचेगी और फिर dumka से हंसडीह और पोडया हाट होते हुए करीब दस बजे गोड्डा स्टेशन पहुंचेगी। देवघर के बाबा मंदिर में मना दशहरा। महाशिवरात्रि के नौवें दिन बुधवार को बाबा भोलेनाथ एवं माता पार्वती का दशहरा मनाया गया। इस अवसर पर शाम के चार बजे बाबा के शिखर पर चढ़े सारे मोर और मुकुट को खोलने के बाद बाबा एवं माता के बीच गठबंध भी खोला गया। मंदिर स्टेट की ओर से दोपहर दो बजे से ही कार्यक्रम शुरू कर दिया गया था। इस दौरान ढोल बजाने वाले ढोल की थाप पर बाबा का जयकारा लगाते दिखे। इसके एक घंटे बाद दोपहर तीन बजे से गठबंध खोलने की प्रक्रिया शुरू की गई। Jharkhand में स्कूल बसों का टैक्स माफ कर सकती है Hemant सरकार। राज्य सरकार कोविड के अवधि में बंद शिक्षण संस्थानों के वाहनों के बकाया शुल्क माफ करने पर गंभीरता से विचार करेगी। मथुरा प्रसाद महतो के सवाल पर परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने यह भरोसा दिलाया है। उन्होंने कहा कि 31 दिसंबर 2020 से 31 मार्च 2021 तक का स्कूल बसों का पथ कर छूट का निर्माण दिया गया है। जहां तक पिछले 12 महीनों के शुल्क की बात है तो जिला परिवहन पदाधिकारी से इसकी जांच कराएंगे। रिपोर्ट आने के बाद इस पर विचार करेंगे। विधायक मथुरा महतो ने सवाल उठाया था कि जब स्कूल बंद रहे तो बसों का टैक्स क्यों दिया जाए। सीबीएसई के विद्यार्थी अंग्रेजी के साथ संस्कृत बोलना भी सीखेंगे। सीबीएसई स्कूलों के विद्यार्थी अब अंग्रेजी के साथ संस्कृत भी बोलना सीखेंगे। कक्षाओं में शिक्षक छात्रों को संस्कृत पढ़ाने के साथ बोलना भी सिखाएंगे।
सीबीएसई ने 2022-23 के नए शिक्षा सत्र से नौवीं और दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों को अंग्रेजी और संस्कृत बोलना सिखाने का मास्टर प्लान तैयार किया है। इसके तहत लैंग्वेज प्रोग्रामों में विद्यार्थियों को शामिल कर शिक्षक उन्हें पढ़ाएंगे। बोर्ड ने नौवीं व दसवीं कक्षा में कम्युनिकेटिव संस्कृत और कम्युनिकेटिव अंग्रेजी का प्रोग्राम शामिल किया है। एचईसी में पहली बार बनेंगे आधुनिक व उच्च क्षमता वाले ड्रोन। आर्थिक संकट से उबरने के लिए एचईसी ने नई कार्य योजना तैयार की है। ऐसे उपकरणों का निर्माण करने को प्राथमिकता दी जाएगी जिसका उत्पादन सतत हो सके। इसके तहत एचईसी बड़े ड्रोन बनाने की तैयारी कर रहा है। यह पहली बार होगा जब एचईसी ड्रोन बनाएगा। यदि सब कुछ ठीक रहा तो अगले वित्तीय वर्ष से निर्माण शुरू हो जाएगा। शुरुआती चरण में विदेशी कंपनियों से मिली तकनीकी से निर्माण होगा। बाद में एचईसी खुद की तकनीकी ईजाद करेगा। Ranchi में तेरह लाख सत्तर हजार बच्चों को खिलाई जाएगी एल्बेंडाजोल। राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के अंतर्गत Ranchi के ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में 10 से 17 मार्च तक अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत जिले के स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में 1 से 19 वर्ष तक के लगभग तेरह लाख सत्तर हजार नौ सौ उनासी बच्चों को एल्बेंडाजोल की गोली खिलाई जाएगी। इसके लिए पंद्रह लाख आठ हजार सतहत्तर डोज दवाओं का वितरण किया गया है। इस अभियान के तहत 10 मार्च को स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में एल्बेंडाजोल की गोली खिलाई जाएगी। वहीं वंचित रह गए बच्चों को मॉप अप दिवस में 14 मार्च को गोली दी जाएगी। 18 जिलों में स्कूली बच्चों को दी जाएगी एल्बेंडाजोल। बच्चों एवं किशोरों में कृमि संक्रमण से जुड़ी स्वास्थ्य समस्याओं से बचाव के लिए स्वास्थ्य विभाग के द्वारा गुरुवार को Ranchi समेत राज्य के 18 जिलों में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस का आयोजन किया जाएगा। इन जिलों में चतरा, dumka, गढ़वा, गिरिडीह, गोड्डा, हजारीबाग, जामताड़ा, खूंटी, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू, पाकुड़, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, Ranchi, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा शामिल हैं। राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के अवसर पर इन 18 जिलों के सभी स्कूलों और आंगनबाड़ी में 1 से 19 साल तक के बच्चों को कृमि नाशक दवा एल्बेंडाजोल खिलाई जाएगी। शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति पर सरकार को चिंता करनी चाहिए संघ। झारखंड प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ ने राज्य के सभी सरकारी स्कूलों के लिए खेल सामग्रियों की खरीद का फैसला लेने के लिए सरकार पर नाराजगी व्यक्त की है। संघ का कहना है कि स्कूलों में शारीरिक शिक्षक नहीं है, इसकी चिंता करने के बजाय सरकार खेल सामग्री खरीद के लिए परेशान है। संघ के अध्यक्ष प्रभात कुमार ने कहा कि स्कूलों को 21 सालों से शारीरिक शिक्षकों का इंतजार है। सरकार को पहले स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति की चिंता होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि 2016 में राज्य के 510 हाई स्कूलों के लिए शारीरिक शिक्षक की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की गई थी, पर प्राइमरी और मिडिल स्कूलों के लिए नहीं है। स्थिति यह है कि इक्कीस हज़ार एक सौ तेरह प्राइमरी स्कूल, ग्यारह हज़ार पाँच सौ उनसठ मिडिल स्कूल और अठारह सौ अठारह माध्यमिक स्कूलों में एक भी फिजिकल टीचर नहीं है।
टीएसपीसी कमांडर अभय यादव किया सरेंडर। पलामू पुलिस के सामने उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के कमांडर अभय यादव ने सरेंडर कर दिया है। उसने पुलिस के सामने कुछ हथियार भी सौंपे हैं। अभय पलामू के रामगढ़ थाना क्षेत्र के मुसुरमू गांव का रहने वाला है। पुलिस अभी उससे पूछताछ में जुटी है। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। बताया जाता है कि अभय यादव के खिलाफ पलामू के चैनपुर, रामगढ़ और गढ़वा के रामकंडा, रंका, भंडरिया आदि थाना में कई मामले दर्ज हैं। सीएम Hemant के भाई बसंत सोरेन लेंगे तलाक। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के छोटे भाई और dumka विधानसभा क्षेत्र से झामुमो के विधायक बसंत सोरेन अपनी पत्नी से तलाक लेने जा रहे हैं। उन्होंने अपनी पत्नी हेमलता सोरेन पर कई गंभीर आरोप लगाया है। विधायक बसंत सोरेन ने Ranchi के फैमिली कोर्ट में तलाक की अर्जी भी दाखिल कर दी है। फैमिली कोर्ट के प्रिंसिपल जज की अदालत में दिए गए शपथ पत्र में विधायक बसंत सोरेन ने अपनी पत्नी हेमलता सोरेन पर क्रूर व्यवहार करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि उनकी पत्नी उनसे हमेशा क्रूर व्यवहार करती है, इसलिए वह पत्नी से तलाक लेना चाहते हैं। दस हजार रुपया रिश्वत लेते Ranchi के स्वास्थ्य निदेशालय का क्लर्क गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने बुधवार को राजधानी Ranchi में छापेमारी कर नामकुम स्थित स्वास्थ्य निदेशालय के क्लर्क कृष्णकांत बारला को दस हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथे गिरफ्तार किया है। चारा घोटाले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव की तबीयत दिन प्रतिदिन बिगड़ती ही जा रही है। डॉक्टरों की रिपोर्ट के अनुसार लालू के किडनी फंक्शन का स्तर पहले से गिरा है। रिम्स द्वारा जारी ताज़ा रिपोर्ट को आधार माने तो लालू के किडनी बढ़कर चार पॉइंट एक पहुंच गया है। वहीं ईजीआरएफ अठारह से घटकर पंद्रह पॉइंट तीन फीसदी तक आ गया है। और इसी को देखते हुए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी उनसे मिलने Ranchi आ रही है। उससे पहले भी वो साल 2020 में लालू से मिलने आ चुकी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.